हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका फिर से एक नई वीडियो में। दोस्तों आज की इस कमाल की वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं, दोस्तों कुछ समय पहले मैंने एक वीडियो बनाया था कि आप पुराने से पुराना फेसबुक अकाउंट आप अपना किस तरीके से दोबारा रिकवर कर सकते हो यानी पा सकते हो। तो दोस्तों उस वीडियो में बहुत सारे लोगों का प्यार मिला, यानी बहुत ही वीडियो अच्छी उठी। और दोस्तों कुछ लोगों ने उस पर ऐसा कमेंट किया है जिसके लिए मेरे मेरे लिए ये वीडियो दोबारा शूट करनी पड़ रही है, क्योंकि दोस्तों उस पर यानी 70 से 80 प्रतिशत लोगों का जो फेसबुक का पुराने से पुराना अकाउंट है वो रिकवर भी हुआ है, यानी उन्हें वापस भी मिल गया है। लेकिन उसमें से 20 से 25 परसेंट लोग ऐसे हैं जिनका अकाउंट वापस नहीं आया है, यानी उन्हें कोई कहता है कि सर मेरे पे ओटीपी नहीं आती, कोई कहता है कि हमारा अकाउंट ही नहीं आता है। तो ये आज की इस वीडियो जो मैं बना रहा हूँ वो उन्हीं लोगों के लिए बना रहा हूँ जिसका अकाउंट अभी तक वापस नहीं आया है, यानी फेसबुक का पुराने से पुराना, यानी आपका अगर 10 साल पहले का भी अकाउंट है वो भी आ सकता है। तो दोस्तों इस वीडियो में हम इसीलिए बना रहे हैं कि उसमें जो लोगों का डाउट रह गया है वो इस वीडियो को देखने के बाद उनका डाउट दूर हो जाएगा। तो दोस्तों इसमें हम ऐसा पॉइंट बताने वाले हैं जिससे कि आपको कोई भी दिक्कत नहीं आने वाली है। बहुत सिंपल तरीके से आप देख सकते हो और ये पहले तो ये वीडियो देखोगे, उसके बाद आप अपने फ़ोन में इसी तरह की प्रोसेस करोगे तो आपका हंड्रेड टेन परसेंट आपका भी अकाउंट आ जाएगा। तो दोस्तों मेरा नाम जान लीजिए, मेरा नाम है अनिल और आप देख रहे हो आपके अपने YouTube channel Anil Yadav tricks में। दोस्तों अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, क्योंकि इस चैनल पर हमेशा इसी तरह की इन्फॉर्मेशन जानकारी मिलती रहती है। और दोस्तों हाँ, अगर आपका कोई भी प्रकार का डाउट है, फ़ोन के अंदर आपको कोई भी चीज़ समझ में नहीं आती है, तो नीचे कमेंट बॉक्स दिया है, कमेंट बॉक्स में हमें कमेंट करके बताइएगा, नेक्स्ट वीडियो हम उस टॉपिक पे बना देते हैं। तो चलिए दोस्तों वीडियो को करते हैं स्टार्ट।
तो आगे की जो प्रोसेस है वो आपको बहुत ही ध्यान से देखनी है। तो सबसे पहले दोस्तों आपको अपना फेसबुक एप्लीकेशन है उसे आपको ओपन कर लेना है। चलिए इसे मैं ओपन करता हूँ। फ्रेंड जैसे ही हम इसे ओपन करते हैं उसके बाद इसका जो इंटरफेस है वो कुछ इस प्रकार से आपको देखने के लिए मिलता है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे एक थ्री लाइन का ऑप्शन मिलेगा, ठीक है, यहाँ पे आपको क्लिक कर देना है। यहाँ पे मेरा पेज बना हुआ है इसलिए यहाँ पे डीपी का ऑप्शन आता है। अब दोस्तों जैसे क्लिक करने के बाद उसको उसके बाद आपको नीचे चले जाना है, नीचे एक ऑप्शन मिलेगा आपको लॉग आउट का। जो दोस्तों आप आईडी अभी चला रहे हैं, ठीक है, इस आईडी को सबसे पहले आपको करनी है लॉग आउट। उसके बाद जो आपका 10 साल पुराने का जो अकाउंट है, यानी सालों पुराना जो अकाउंट है, वो वहाँ से आपको ढूंढना है, ठीक है। तो चलिए सबसे पहले हम इसे कर देते हैं लॉग आउट। अब फ्रेंड जैसे ही हमने इस अकाउंट को कर दिया है लॉग आउट, उसके बाद दोस्तों जो प्रोसेस है वो आपको क्या करनी है वो आपको ध्यान से देखनी है। अब दोस्तों देखिए यहाँ पे दो अकाउंट, दो ऑप्शन आते हैं, ठीक है। वैसे यहाँ पे तीन ऑप्शन है दोस्तों, लेकिन हम यहाँ पे जो मेन ऑप्शन दो हैं उनके बारे में बताता हूँ। यहाँ पे एक लिखा है log into log into another account, ठीक है, यानी आप दूसरा अकाउंट यहाँ से लॉग इन कर सकते हैं।
उसके बाद है ऑप्शन है यानी फाइंड your account, यहाँ से आप कितना भी पुराना अकाउंट हो यहाँ से फाइंड कर सकते हो आप, ठीक है, आसानी से। तो इसमें मैंने वीडियो पहले ही बना दी है, जो लोगों ने देखी है वो मैंने पहले ही वीडियो बना चुका हूँ। और नीचे ऑप्शन है क्रिएट ए न्यू अकाउंट का, तो चलिए इससे हमें कोई मतलब नहीं है क्रिएट ए न्यू अकाउंट से, क्योंकि हमें पुराना अकाउंट अपना देखना है। तो सबसे पहले log in into another account पे आपको क्लिक कर देना है, ठीक है। अब जैसे ही दोस्तों हम इस पर क्लिक कर देते हैं, उसके बाद दोस्तों आपको सबसे पहले क्या ध्यान रखना है, ये आपको ध्यान रखना है कि दोस्तों अगर आप वो पहले वाला जो आपको अकाउंट का नेम अगर पता है, यहाँ पे वैसे तो फ़ोन नंबर और ईमेल आईडी का ऑप्शन आ रहा है, लेकिन अगर आपको फ़ोन नंबर फ़ोन नंबर छोड़िए, अगर ईमेल आईडी फिर आई कोई भी आपको नहीं पता है, तो यहाँ पे दोस्तों आपको अपना अकाउंट का अगर नेम पता है तो यहाँ से अपना अकाउंट का नेम आपको डाल देना है, ठीक है। आपको अपने अकाउंट का नाम डाल देना है। चलिए डेमो के लिए हम यहाँ पे एक अकाउंट हमारा है उसको डाल देते हैं। अब यहाँ से हमने अपना अकाउंट डाल दिया। अब दूसरे नंबर पर आता है पासवर्ड का, क्योंकि दोस्तों हमें पासवर्ड पता नहीं है। तो दोस्तों सिंपल सी यहाँ पे आपको कुछ भी अक्षर यहाँ पे टाइप कर देने अपने पासवर्ड के लिए, ठीक है। अब दोस्तों उसके बाद आपको ऑप्शन मिलेगा फॉरवर्ड पासवर्ड का, ठीक है, फॉरगेट पासवर्ड, इस पे आपको क्लिक कर देना है। फॉरवर्ड पासवर्ड पर जैसे ही आप क्लिक करोगे उसके बाद आपको रिडायरेक्ट दूसरे पेज पे चले जाओगे आप ऑटोमेटिकली, ठीक है। जो नीचे साइड में मैंने पहले बताया था उसी पेज पे आप यहाँ से आप पहुंच चुके हो। अब दोस्तों सुनिए, यहाँ पे क्या है कि जो लोग कहते हैं कि मेरे फोन में ओटीपी नहीं आती है, ठीक है, कुछ लोग नंबर डाल देते हैं यहाँ ही, वो कहते हैं कि मेरे फोन में ओटीपी नहीं आती है। अब दोस्तों यहाँ पे कोई भी प्रूफ आपको यहाँ पे देना पड़ेगा। नीचे एक ऑप्शन मिलेगा आपको सर्च बाय ईमेल का, ये वाला। अगर आपको ईमेल पता है जो आपने अकाउंट बनाया था उसमें ईमेल आईडी अगर आपने लगाई है, अगर आपको ईमेल आईडी पता है तो नीचे ईमेल का ऑप्शन है, ईमेल आईडी भी यहाँ से आप फिल कर सकते हो, ठीक है। दूसरा ऑप्शन है आपके पास फोन नंबर का। अकाउंट खोलने के लिए देखिए कोई ना कोई प्रूफ तो होना चाहिए, ठीक है, तभी आपका अकाउंट खुल जाएगा। अब फोन नंबर आपको कौन सा पता है, अगर आपका 10 साल पहले का अकाउंट है, 5 साल पहले का है, 2 साल पहले का है, अगर आपको ये चीज़ ध्यान में रखनी है कि उस समय हम अपना फ़ोन नंबर कौन सा यूज करते थे, ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है कि हम कौन सा फ़ोन नंबर उस समय हम यूज करते थे। अब दोस्तों अगर आपको ये पता है कि हम ये नंबर यूज करते थे और वो अभी भी प्रेजेंट में आप वही नंबर यूज करते आ रहे हो, तो दोस्तों बहुत ही सही बात है, तो आपका अकाउंट बहुत जल्द खुल जाएगा। तो सिंपल सी आपको क्या करना है, अगर आपका वो नंबर नहीं है तो दोस्तों ओटीपी उसी पे जाएगी, तो अकाउंट यहाँ से रिकवर नहीं होगा, तो आप यहाँ से ईमेल आईडी लगा सकते हो, याद है अगर ईमेल आईडी तो। अगर आपका नंबर चल रहा है प्रेजेंट में आपके फ़ोन में पड़ा है या दूसरे फ़ोन में है, ठीक है, यानी आपके पास होना चाहिए, तो वो आपको नंबर यहाँ से फिल कर देना है। तो चलिए वही नंबर हम यहाँ से डालते हैं। अब दोस्तों यहाँ पे हमने यहाँ पे डाल दिया है अपना फ़ोन नंबर, ठीक है जी, पहले का नंबर है जब हम अकाउंट चलाया करते थे वो नंबर यहाँ पे हमने डाल दिया है। उसके बाद हम कर देते हैं सर्च। सर्च करने के बाद इस नंबर पर जितने भी अकाउंट हमारे बने हुए होंगे, ठीक है, वो सारे अकाउंट आ जाएंगे दोस्तों। ये आपको ध्यान रखनी है, इस नंबर से जितने भी अकाउंट बने हुए होंगे वो सारे अकाउंट आ जाएंगे। अब दोस्तों हमें अपना देख लेना कि हमें इसमें कौन सा अकाउंट ओपन करना है। हमें करना है नीचे वाला अकाउंट ओपन, इस पर आपको कर देना है क्लिक।
अब दोस्तों होता ये है कि आपके फ़ोन में इस तरीके का एक ऑप्शन आएगा, इस तरीके का ऑप्शन आएगा, ये बोल रहा है कि आपको हम एक कोड भेजेंगे इस वाले नंबर पर, ठीक है, वो आपको डालना है। चलिए हम इस नंबर पर कोड भेज देते हैं। देखिए फ़ोन नंबर की मेन चीज़ यही होती है कि अगर आप फ़ोन नंबर डाल देते हो तो उस पर एक कोड जाएगा, वो चेक करेंगे कि आपका ये वास्तव में नंबर है, तभी हम आपके अकाउंट को वापस देते हैं, ठीक है। तो चलिए यहाँ पे लिखा है कंटिन्यू, इस पर हम क्लिक कर देते हैं। अब दोस्तों हम वेट कर लेते हैं कि कोड हमारा कितनी देर में आता है। कोड आ जाता है, ठीक है। जब नंबर आप लगाओगे तो आपके फ़ोन में कोड आएगा, वो कोड आपको ऑटोमेटिकली आपको यहाँ पर फिल हो जाएगा और एक नेक्स्ट पेज पे आपको बता देगा, ठीक है। अब जैसे ही कोड फिल हो गया उसके बाद हमारे फ़ोन में कोड भी पड़ गया, उसके बाद एक नया पेज ओपन हो गया, ठीक है। अब यहाँ से कह रहा है कि आपको इस अकाउंट का पासवर्ड आपको बनाना है, वो भी स्ट्रॉन्ग पासवर्ड होना चाहिए। अब यहाँ से आप कोई भी पासवर्ड यहाँ से लगा सकते हो अपने अकाउंट के लिए। चलिए यहाँ पे हमने एक नया पासवर्ड भी डाल दिया है, उसके बाद कर देना है हमें कंटिन्यू। जैसे ही दोस्तों आप कंटिन्यू करते हैं उसके बाद आपका जो अकाउंट है वो सफलतापूर्वक लॉगिन हो जाएगा आपके फ़ोन में। ये कोड आपको ध्यान में भी रख लेना है, ये जो पासवर्ड आपने डाला ये पासवर्ड आपको ध्यान में। फाइनली मेरा ये अकाउंट जो मैंने अभी खोल के दिखाया, ये अकाउंट हमारा लॉक्ड हो चुका है पहले से ही, ठीक है। तो ये हमारा तेरह जनवरी तेरह मार्च को ये अकाउंट 2022 को यानी लॉक कर दिया है फेसबुक के द्वारा, क्योंकि दोस्तों ये डेमो के लिए मैंने बनाया था, इसमें मैं कोई भी कभी चलाया नहीं था, इसलिए फेसबुक ने इसे लॉक्ड कर दिया है। तो दोस्तों मैं आशा करता हूं कि आपको ये वीडियो पसंद आई हो और आपको 100 नहीं 10% आपको ये चीज़ मैंने जो बताई है वो आपका अकाउंट खोलने में पूरी आपकी हेल्प करेगी और इसी तरह से आप अपना अकाउंट को खोल सकती हो। तो बस मैं दोस्तों आशा करता हूं कि वीडियो आपको अगर पसंद आई हो, अभी भी आपका कोई डाउट है तो नीचे कमेंट बॉक्स में नीचे कमेंट करके हमसे बिल्कुल भी पूछिएगा। तो बस मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।